हाई फूदिस वेलकम बैक टू क्लाट में किचिनेट राय निकिता जैन जै माता की गाईज नवराते शुरू हो चुके हैं और नवरातों के साथ बहुत सारे डिफरेंट बेंजन भी बनेंगे आज हमें कैसी चटनी लिखे आएं जो जट से बन जाएगी जट से पीनट चटनी सबसे पहले इसके लिए एक पैन में मैं जीरा रोस करेंगे थोड़ा सा और उसको हम अलग रख देंगे जस्ट हलका सा ब्राउन इस तरह हो जाए तो आप इसको अलग से कटोरी में निकाल कर रखते हैं अब उसी पैन को हम मीडियम टी लो फ्लेम में रखेंगे गरम करेंगे और उसके अंदर डाल देंगे एक कटोरी मुफली यह मैंने कच्ची मुफली ली है और मैं इसको इसमे आड कर दूंगे और ड्राय रोस्ट करेंगे जब तक यह हलका सा अपना रंग नहीं बदल देती आप देखेंगे जैसे आप भूनेंगे तो इसमें थोड़े से क्रैक्स भी आएंगे तो कीप स्टरिंग इसको हिलाते रहें कॉंटिन्यूसली अदरवा स्मूफली जल सकती ह नवरातों में आप यह चटनी बनाएं और इसको वड़ों के साथ खाएं या जो हम दोसा बनाते हैं साबुदाना का उसके साथ खाएं यह बहुत डिलिशस लगी और इसी के साथ मैंने इसमें आड कर दी हैं दो लाल सुकी हुई मिर्ची अगर आपको तीखा जादा चटनी बन और इसको इस तरह हिलाते रहेंगे थोड़ी देर ध्यान रखेगा कि हमें इसे बहुत जादा लाल नहीं करना है बस हलका सा बना है जिससे आपको दिखार यूँ इस वीडियो में बस हलका सा रेडिश आएगा और जब यह ठंडी हो जाए तब हम इसको ग्राइंडर जा इसके साथ हम इसमें आड़ करेंगे इमली का प्यूरे में एक इंच इमली के तुकड़े को मैंने पानी में भी होका रखा था और उसका पानी मैं इसके अंदर एड़ कर दूंगी चटनी को खटा पन तो देगा ही साथ में बहुत अच्छा पीनट के साथ ब्लैंड हो जाए पानी हमेशा दीरे-दीरे करकर ही एड़ करना है अगर आप एक साथ एड़ करेंगे तो आपके अच्छे से ग्राइंड नहीं होगी मुफली की चटनी कुछ इस तरह की कंसेस्टेंस हमें चाहिए और पानी अकॉर्डिंग टू मुफली अलग अलग क्वांटिटी में लग स जब यह हलका सा गरम हो जाएगा तो आप इसके अंदर एड़ करें हाफ टी स्पून जीरा नॉर्मल जीरा जो घर पे होता है यह वही है और उसको मैंने एड़ कर दिया है और इसके साथ साथ से आठ कड़ी पत्ता लीव्स जिसको मैंने वाश करके फिर इसमें आड़ किया ह आप चाहें तो यह तड़का चटणी के ऊपर भी डाल सकते हैं पर मैं इसको प्रेफरबली जटनी के साथ मिक्स करकर ही खाना पसंद करती हूं तो हमें सारा जो चटनी का हमने बैटर बनाया था वह इस तरके के डाल दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी प screenshot of this recipe and do try this recipe और आप प्रसमी आपने रातों में यह चट्मी हर बार बनाएंगे और हर बार खाएंगे thank you for watching my recipe do like share and subscribe bye bye